वरुन गांधी का चुनाव लड़ने से इंकार बीजेपी ने उनका टिकेट काट दिया है लेकिन इसके बावजूद निजेस सचेव ने बयान जारी किया कि वे निर्दलिये चुनाव लढ़ेंगे सुल्तानपुर में मा के लिए प्रचार करेंगे बीजेपी ने फिलीबीच से वरुन गांधी का टिकेट तो काट दिया लेकिन सुल्तानपुर से उनकी मा मेंका गांधी को टिकेट दिया है और इन सब के भी चर्चा यह हो रही थी कि वरुन गांधी निर्दलिये चुनाव लढ़ सकते हैं ऐसी भी अटकले लग रही थी कि वरुन गांधी को समाजवादी पार्टी टिकट दे सकती है लेकिन वरुन गांधी ने चुनाव लढ़ में से इंकार किया और कहा है कि वे अपनी मा के लिए प्रचार करेंगे तो सुल्थानपूर में मां के लिए प्रचार करेंगे वरुन गांधी दरसल वरुन गांधी लंबे समय से बीजेपी के खिलाफ बोल रहे थे और ऐसे में उनका टिकट उम्मीद के मताबिक खट गया लेकिन मेंका गांधी कोट टिकट दिया है बीजेपी ने और अब एलान किया गया है वरुन गांधी की ओर से कि वे अपनी मां के लिए चुनाव प्रचार करेंगे